नमस्कार, आप सभी का हमारे चैनल जय गुरुदेव उत्तराखंड पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके लिए एक बहुत ही अद्भुत जानकारी लेकर आए हैं। महाराज जी के विचारों, महाराज जी के द्वारा दी गई शिक्षाओं पर आधारित आज का विशेषांक। आइए बिना समय व्यर्थ किए हुए लेकर चलते हैं आपको आज के अद्भुत विशेषांक की ओर। वैसे तो महाराज जी की बहुत सी शिक्षाएं हैं जो अपने जीवन में हम अनुसरण करके अपने पूरे जीवन की विचारधारा, जीवन का प्रवाह और जीवन में होने वाले सारे अनुभवों को पलट सकते हैं, पूरी तरह से बदल सकते हैं। तो ऐसी ही महाराज जी की एक शिक्षा, महाराज जी का एक ऐसा अद्भुत ज्ञान आपके साथ इस विशेषांक में हम साझा करेंगे, जो कि अपने जीवन में यदि इसको अनुसरण करते हुए आप चलते हैं तो निश्चित तौर पर आपका जीवन पूरी तरह से बदल सकता है। आज का जो विषय है वह है कि महाराज जी के द्वारा बताई गई एक ऐसी शिक्षा, एक ऐसा विचार जो यदि हम अपने जीवन में लेकर आते हैं तो जीवन में किसी भी प्रकार की, इस पूरी सृष्टि की कोई भी सबसे बड़ी चिंता भी यदि हमारे जीवन में प्रवेश कर जाए तो वह चिंता भी हमें झिंझोड़ नहीं सकती, हमारे जीवन को बदल नहीं सकती, हमारे विचारों पर प्रभाव नहीं डाल सकती। महाराज जी एक बात कहते हैं कि इस पूरी सृष्टि की सभी घटनाओं को बदलने का सामर्थ्य हम रखते हैं। इस सृष्टि में जिस प्रकार से जो जो क्रम लिखा हुआ है उस क्रम को पलटने की शक्ति हमारे भीतर है। जीवन में किसी भी इंसान के पूरे जीवन को बदलना हमारे लिए बहुत ही सामान्य सी बात है। ये महाराज जी के वचन में आपको बता रहा हूं। महाराज जी ने अपने विचार साझा किए हैं। तो इससे हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है, हम कैसे अपने जीवन में चिंता मुक्त हो सकते हैं, यह आज का सबसे मुश्किल प्रश्न है। जीवन में कोई अमीर होता है, कोई गरीब होता है। इस पूरी सृष्टि में सभी अलग अलग अर्थ को धारण करते हैं। अर्थ का यहाँ पर आशय है कि अलग अलग व्यक्तियों के अलग अलग जीने का स्तर होता है, जीवन का स्तर सबका अलग अलग होता है। कोई बहुत धनवान है तो कोई सामान्य है, कोई गरीब है, या कोई सामान्य या ऐसे दर्जे के हैं जो जीवन को केवल यापन कर रहे हैं। ऐसे स्तर के भी बहुत से लोग हैं। तो अर्थ किसी के पास भिन्न भिन्न प्रकार से हो सकता है, लेकिन चिंताएं जो हैं वे सभी की चिंताएं अलग अलग स्तर की भी हैं। देखिए, जिसका जीवन स्तर बहुत ऊंचा है उसकी चिंताएं कुछ अलग हैं, जिसका स्तर जीवन का निम्न है उसकी चिंताओं का स्तर भी निम्न है। कोई मध्यम है, जिसका जीवन स्तर मध्यम है तो उसकी चिंताएं उसके स्तर के अनुसार हैं। लेकिन एक बात आप देखेंगे कि चिंताएं सभी के जीवन में तो हैं ही, और इन चिंताओं से मुक्ति के लिए हर कोई अलग अलग प्रकार से प्रयास कर रहा है। आप अपने अंदर झांक के देखिए, आपके जीवन के जो भी स्तर है आपके जीवन का, उसमें भी चिंताएं तो बहुत सारी हैं। अब चिंताओं के प्रकार अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन आज का जो विषय है वो यह है कि हमारे जीवन में किसी प्रकार की कोई चिंता हमें छू ही नहीं सकती है। ऐसा महाराज जी ने क्या बताया है, आज इसी पर चर्चा करेंगे। जैसा कि मैंने आपको पूर्व में बताया कि महाराज जी ने कहा, इस सृष्टि की सारी घटनाओं को बदलने का सामर्थ्य हमारे पास है। तो इससे महाराज जी के जितने भी अनन्य भक्त हैं वे चिंतित क्यों हो जाते हैं? देखिए, हम सभी महाराज जी से जुड़े हुए हैं, महाराज जी की शिक्षाओं का अनुसरण कर रहे हैं, महाराज जी की बताई हुई बातों पर चल रहे हैं, और महाराज जी के साथ उनका सानिध्य, अमोघपूर्ण सानिध्य यदि हमें प्राप्त है तो फिर हमें चिंता की क्या बात है। हम महाराज जी को यदि अपनी सारी जीवन की चिंताएं सौंप देते हैं, जैसे कि मान लीजिए उदाहरण के तौर पर यदि मुझे स्वास्थ्य से संबंधित कोई चिंता है तो मैंने महाराज जी पर उसका भार छोड़ दिया, तो मेरी सारी चिंताओं से मुक्त होने का एक प्रयास मुझे मिल गया, एक कारण मुझे मिल गया। अब चिंता अगर मैं करता हूं तो मैं बहुत मूर्ख हूं। तो कहने का आशय यहाँ पर यही है कि यदि हम महाराज जी से जुड़ गए हैं, महाराज जी पर अपने जीवन की डोर को छोड़ चुके हैं, उसका त्याग कर चुके हैं, और महाराज जी पर हमें भरोसा भी है, पूर्ण रूप से भरोसा है, और यदि हम महाराज जी पे भरोसा नहीं करेंगे तो फिर किस पर करेंगे? या हमारे जो भी इष्ट हैं जिनको भी हम मानते हैं, तो यदि हम उन पे भी भरोसा नहीं करेंगे तो फिर हम किस पे भरोसा करें? हमारा जीवन तो ऐसे ही रह जाएगा। यदि हम विश्वास नहीं कर सकते तो हमारे जीवन में कुछ भी संभव नहीं है। आप स्वयं को सफल नहीं मानते और आप कभी सफल नहीं होंगे, ऐसा विश्वास यदि मन में लेकर बैठे हैं तो कोई शक्ति नहीं है जो आपको सफल बना दे, क्योंकि आपने कभी विश्वास ही नहीं किया। और यदि आपने विश्वास नहीं किया तो आपके जीवन में परिवर्तन भी नहीं होगा। और यदि किसी प्रकार से कुछ परिवर्तन होता भी है तो आप उस परिवर्तन पर भी विश्वास नहीं करेंगे कि नहीं, यह परिवर्तन इस वजह से नहीं हुआ, ये तो मैंने इस तरह से प्रयास किया था तब यह उसका नतीजा है। तो हम जब तक विश्वास नहीं करेंगे तो जीवन ऐसे ही चलता रहेगा, आप जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है। तो इसीलिए महाराज जी कहते हैं कि हमारे अंदर वे सामर्थ्य है, हम सभी प्रभावों को बदल सकते हैं, हम सभी यत्नों को बदल सकते हैं, हम सभी प्रकार की कठिनाइयों को बदल सकते हैं, हम जीवन का प्रत्येक स्तर क्षण क्षण बदल सकते हैं। तो जब महाराज जी के वार्ता में इतना सामर्थ्य है तो हम महाराज जी के अनन्य भक्त होकर भी महाराज जी पर अपनी बात क्यों नहीं छोड़ते, हम उन पर विश्वास क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि काफ़ी सारी प्रतिक्रियाएं हमारे पास ऐसी भी आती हैं जिसमें अनन्य भक्त कहते हैं कि हम महाराज जी से इतने समय से जुड़े हुए हैं, हम कैंची धाम भी गए, हम महाराज जी के सभी धामों में भी घूम कर आए, लेकिन हमारे जीवन में परिवर्तन नहीं आया। तो आपके जीवन में परिवर्तन इस वजह से नहीं आया क्योंकि आपके विश्वास में कहीं ना कहीं कमी रह गई है, आप माने या ना माने। क्योंकि महाराज जी के धाम जाकर महाराज जी के दर्शन करने के पश्चात भी यदि आप विश्वास करने में पूरी तरह से असमर्थ हैं तो इसका कारण यह नहीं है कि आप सफल नहीं हो पा रहे, इसका कारण यह है कि आप विश्वास नहीं कर पा रहे हैं। जब आप विश्वास करेंगे तो संभवतः जीवन में पूरी तरह से परिवर्तन आएगा और आया है। बहुत से अनन्य दर्शक ऐसे हैं, बहुत से अनन्य भक्त ऐसे हैं महाराज जी के जो कहते हैं महज कैंची धाम जाने से ही हमें एक ऐसा मार्गदर्शन मिला कि हमने जो भी कार्य में हाथ डाला वह कार्य सफल होके पूरा हुआ। आज हमारे जीवन का स्तर ही कुछ और है और हम महाराज जी को पूरे सहपरिवार आज जब भी हमें मौका मिलता है महाराज जी के दर्शन करने जाते हैं। तो यह भी वही अनन्य भक्त हैं, यह भी वैसे ही अनन्य दर्शक हैं जो महाराज जी से मिलकर आए हैं, महाराज जी के प्रभाव को जान गए हैं और जानते भी हैं और विश्वास करने में उन्हें किसी प्रकार की असमर्थता नहीं है। आप देखिए ना, इसमें है ही क्या, आपको विश्वास ही तो करना है। यदि आप विश्वास नहीं कर पाएंगे तो क्या कारण है, या हम ये कैसे मान लें कि हम स्वयं पर भी विश्वास करेंगे। और सबसे बड़ा दुश्मन असफलता या असफलता को प्राप्त करना तभी हो पाता है जब हम स्वयं पर भी विश्वास नहीं करते। और विश्वास ना करना एक ऐसी बीमारी के समान है जो असाध्य है, जिसको किसी प्रकार से ठीक नहीं किया जा सकता। अविश्वास इतनी बड़ी बीमारी है एक प्रकार की, जो हम अपने जीवन में यदि उसको शामिल कर लेते हैं और उसका प्रभाव बढ़ने देते हैं तो धीरे धीरे से हमारा जीवन निम्न स्तर का होते चले जाता है और हमारे विचार, हमारे अनुभव और जीवन में आने वाली परिस्थितियों को भी हम ऐसे ही नकारात्मक प्रकार से उसको अपने जीवन में लेकर आते हैं, उसको आकर्षित करते हैं। हम स्वयं नकारात्मक तथ्यों को जीवन में आकर्षित करते हैं। हम अविश्वास से अपने जीवन को नकारात्मक कर रहे हैं, यह ध्यान रखिएगा। और नकारात्मकता जब तक जीवन से पूरी तरह से नहीं जाती तो आप प्रत्येक स्तर पर, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होगा कि आप प्रत्येक स्तर पर नीचे गिरते चले जाएंगे और असफल होते चले जाएंगे।
तो यह तो बात हो गई नकारात्मकता की और अविश्वास की। अब आपको क्या करना है कि जिससे जीवन में आप पूरी तरह से चिंता मुक्त हो जाए। आपको करना सिर्फ एक ही बात है, वह यह है कि आप जिस भी इष्ट से जुड़े हैं या महाराज जी को आप इष्ट मानते हैं, अपने गुरु मानते हैं और महाराज जी की बातों का अनुसरण करते हैं, तो महाराज जी पर भी आप विश्वास करिए। क्योंकि देखिए, एक छोटा सा उदाहरण मैं आपको बताता हूँ। आप एक ऐसी नाव पे सवार हैं जिसमें आपको नाव को चलाना नहीं आता, जल बहुत गहरा है और आप एक नाविक पर भरोसा करके उस नाव में चढ़ तो गए हैं, लेकिन आप स्वयं नहीं जानते कि नाव को कैसे चलाया जाता है। तो आप क्या करेंगे? क्या उस नाविक पर भरोसा नहीं करेंगे? और यदि उस पर भरोसा नहीं करेंगे तो फिर किस पर करेंगे? क्योंकि आप अपने जीवन को चलाना नहीं जानते, आप नाविक पर भरोसा नहीं कर रहे हैं और मन में विश्वास लिए बैठे हैं कि मैं तो पार हो ही नहीं पाऊंगा, मैं यहीं डूब जाऊंगा। और ऐसा विश्वास करेंगे तो क्या आप नाव से उस गहरे जल को पार कर पाएंगे? कभी नहीं कर पाएंगे। आपका अविश्वास वह नाव को डुबो देगा और स्वयं आप उस जीवन के भंवर में फंस कर रह जाएंगे और आपकी चिंताएं, आपकी भावनाएं, आपके विचार सब व्यर्थ हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, जिस नाव पर आप सवार हैं और जिस नाविक पर आपने भरोसा किया है उस नाविक को नाव चलाने दीजिए और शांत होकर उस नाव में बैठ जाइए। निश्चित तौर पर आप पार उतरेंगे और उस सफ़र का आनंद भी लेंगे। यही जीवन का चक्र भी है। जिस भी इष्ट को आप मानते हैं, आप महाराज जी से जुड़े हुए हैं, तो आपका कर्तव्य बनता है कि जिस गुरु पर, जिस महाराज जी पर आपने इतना भरोसा किया है या जिस पर आपने अपनी आस जताई है या आप महाराज जी की शरण में आए हैं, तो आप महाराज जी को भी मौका दीजिए आपके जीवन में परिवर्तन करने का। मेरा व्यक्तिगत अनुभव मैं बता रहा हूँ, मैंने अपने जीवन से यह सीखा है। जो भी मैं आपको ये बात बता रहा हूँ, महाराज जी के तथ्यों को अपने जीवन में शामिल करके मैंने देखा है। व्यक्तिगत तौर पर मेरा जीवन पूरी तरह से बदल चुका है। ऐसा ही अनुभव आपको भी होगा। आपका जीवन एक स्तर से एक ऐसे उच्च स्तर तक पहुंच जाएगा जो आप कभी सोच भी नहीं सकते थे, और आप भी अपने जीवन के अनुभव ऐसे ही दूसरों के साथ साझा करेंगे, औरों का भी आत्मबल बढ़ाएंगे। यह था आज का विशेषांक। कामना करते हैं कि आप अपने जीवन में सभी को ऐसे अनुभव साझा करके औरों का आत्मबल बढ़ाएं और दूसरों में भी एक प्रेरणा स्रोत का कार्य करें और महाराज जी से इसी प्रकार से प्रीत बनाए रखें और स्वयं का और अपने परिवार का और समाज का ध्यान रखें। यही सबसे बड़ी नीति है। तो यह था आज का विशेषांक। मिलते हैं ऐसे ही किसी अगले अद्भुत विशेषांक के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय गुरुदेव, जय उत्तराखंड।